दोस्तों नमस्कार आज कर जो हमारा विश्य है वो है बच्चों के लिए टॉनिक हमी परती में कौन से दवाईयां देनी चाहिए बच्चों को ताकि बच्चे स्वास्त और तगरे रहें सबसे पहली दवा जो है वो है कलक्रिया फॉस कलक्रिया फॉस जो है 30 में और उसके साथ में लेसे थी यह दवाईयां जो हैं बहुत ही अच्छा काम करती हैं एक को इसे अलग-अलग जो बूंद आजय का पानी मिला के देने से बहुत ही लापकारी होता है कभी भी दवाईयों को एक साथ मिला के ना दें इससे जो है वो फन नहीं मिलेगा जो अकेले एक को देंगे यो उसके साथ में के लिव अपधmarket के पूरिशी में जोडर्यों के श handmade देने से और वी अच्छा काम करती है और पेट के तकलिव को अबधு दूर करती है सुसे साथ में हविना सटाइवہ थर्टी को पूरिशी में या फिर एलफा-लफा 20 क्हों सी में ढूर और न परी मिलाके दें मिश्टिर जाब बतमी वच्छों को कभीगा भी नक्समिका 200 की पुरिंशी में तिन दिन के बाद में एक बार दें और सलफर 30 की पुरिंशी में इसे भी तिन दिन के बाद बाद एक बार दें, याद रहे कि दून दूआई को अलग-अलग देना है, कभी भी दून दूआई को मिला कि एक साथ न दें और फिर कैमों मिला 1M की पुरिंशी में, सब्ता में एक दिन अगर बच्चे के यस्मर्ट सकती कम हो, तो उसमें एनरकाडियम 1M दें कभी-कभी लोग सेम भी देते हैं, पर सेम देना बच्चों के लिए ठीक नहीं अभी, लेकिन आप दे सकते हैं, 20 दिन में एक बार, तो यह रही बच्चों के कुछ असुनियों को बारे में असा है, यह आप पसंद आएगी, अगर पसंद आए, इससे सेर अवच से करें, ताक लोग लिए भूंपिती, लोग लिए भानी में,